दोस्तों, एक नया passport बनाना काफ़ी ज़्यादा आसान हो चुका है। अब आप लोग घर बैठे ही अपने Mobile फ़ोन से एक new passport के लिए online ही अप्लाई कर सकते हैं। passport बनाने के लिए आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए और साथ ही हाई स्कूल की मार्कशीट होनी चाहिए। लेकिन बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके पास हाई स्कूल की मार्कशीट नहीं है, तो आप सिर्फ और सिर्फ अपने आधार कार्ड के बेसिस पर ही एक new passport बना सकते हैं। और जब आप लोग यहां से अप्लाई कर देंगे, अप्लाई करने के बाद में आप लोगों को एक बार passport ऑफिस में विजिट करना पड़ेगा और इसके बाद आपका पुलिस वेरिफिकेशन होगा। इसके बाद दोस्तों पंद्रह दिनों के अंदर ही जो passport है वह आपके एड्रेस पर सेंड कर दिया जाएगा। एक new passport को अप्लाई करने के लिए आप लोगों को पंद्रह सौ रुपये की online ही फीस का पेमेंट करना पड़ेगा और इसके बाद आप लोगों को एक भी पैसा कहीं पर नहीं देना है। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप रजिस्ट्रेशन से लेकर के फाइनल सबमिट तक का प्रोसेस बताने वाला हूं कि किस तरह से आप लोग एक new passport के लिए online ही घर बैठे अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। एक new passport को अप्लाई करने के लिए आपको passport इंडिया की ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है, जिसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। इसके बाद आपको कुछ इस तरह का पॉपअप दिखेगा, इसे आपको यहां से कट कर देना है। इसके बाद आपको यहां पर न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अब आपको यहां पर सबसे पहले अपना passport ऑफिस सिलेक्ट करना पड़ेगा। जो भी इस लिस्ट में आपके नज़दीक में passport ऑफिस है, आपको उसी ऑफिस को यहां से सेलेक्ट कर लेना है। passport ऑफिस को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको अपने नेम को एंटर करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर अपने सरनेम को एंटर करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर अपनी डेट ऑफ बर्थ को फिलअप करना है। यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी टाइप करनी है। अगर आप लोग इसी ईमेल आईडी को अपनी लॉगिन आईडी बनाना चाहते हैं तो आपको यस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पर लॉगिन आईडी टाइप करनी है, यानी कि आपको अपनी ईमेल आईडी एंटर करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर एक पासवर्ड बना लेना है। यहाँ पर दोबारा से आपको इसी वाले पासवर्ड को एंटर करना है। यहाँ पर आपको क्लिक करके एक क्वेश्चन सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मान लेते हैं अगर आप लोग इस पासवर्ड को भूल जाते हैं तो आप इस क्वेश्चन का आंसर जो भी यहाँ पर टाइप करेंगे तो वही क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर टाइप करके आप लोग अपने पासवर्ड को रिकवर कर सकते हैं। क्वेश्चन को सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर आंसर टाइप करना है और आपको इस कैप्चा कोड को सेम टू सेम इस वाले बॉक्स में फिलअप करना है। और कैप्चा कोड को फिलअप करने के बाद रजिस्टर वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही आप रजिस्टर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, इसके बाद आपने जो भी ईमेल आईडी एंटर की है उस ईमेल आईडी पर एक लिंक सेंड किया गया होगा। उस लिंक पर क्लिक करके आप लोगों को यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी को कंफर्म करना है। तो अभी आप लोग देख सकते हो मैंने अपनी मेल आईडी ओपन कर ली है। यहाँ पर एक मेल आया हुआ है और इसके नीचे ही आपको एक लिंक देखने को मिलेगा, तो इसी लिंक पर एक बार क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर अपनी यूजर आईडी को टाइप कर देना है। यूजर आईडी मतलब आपने अगर ईमेल आईडी को ही यूजर आईडी बनाया होगा तो आपको अपनी ईमेल आईडी को यहाँ पर टाइप कर देना है।
और इसके बाद आपको सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही सबमिट करेंगे, यहाँ पर देखिए लिख के आ चुका है your account has been activated successfully, click here to login. तो आप चाहें तो यहाँ पर क्लिक करके भी लॉगिन कर सकते हैं, या फिर आप लोग होम पेज पर आकर के एग्जिस्टिंग यूजर लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे आपकी लॉगिन आईडी यहाँ पर ऑलरेडी आ जाएगी और इसके बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही कंटिन्यू करेंगे, अब आपने जो भी पासवर्ड बनाया था उस पासवर्ड को यहाँ पर एंटर करना है। इसके बाद इस कैप्चा कोड को सेम टू सेम इस वाले बॉक्स में फिलअप करना है और इसके बाद लॉगिन वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। आपकी आईडी यहाँ पर लॉगिन हो चुकी है। अब आपको यहाँ पर अप्लाई फॉर फ्रेश passport वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। स्टेट डिस्ट्रिक्ट का नाम जैसे ही सिलेक्ट करेंगे, इसके बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। आपसे पूछा जा रहा है passport टाइप, कौन से टाइप का आप passport बनवाना चाहते हैं। तो हम यहाँ पर एक फ्रेश passport के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर नॉर्मल passport आप बनवाना चाहते हैं या फिर तत्काल। अगर आपको दो से तीन दिन में passport चाहिए तो आप तत्काल सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन इसमें फीस भी आपसे ज़्यादा लगेगी। तो हम यहाँ पर नॉर्मल passport के लिए अप्लाई करेंगे, तो नॉर्मल वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर बुकलेट टाइप पूछा जा रहा है। इसके बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पर नेम को एंटर करना है, जिसमें कि आपको first name and middle name को टाइप करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर सरनेम को एंटर करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपसे पूछा जा रहा है क्या आपको किसी और नाम से भी जाना जाता है। अगर यस तो यस करेंगे, नहीं तो नो वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपसे पूछा जा रहा है क्या आपने कभी अपने नेम को चेंज करवाया है। अगर आपने नेम चेंज करवाया तो यस वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे, नहीं तो नो वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर आपको इस कैलेंडर के माध्यम से डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपसे पूछा जा रहा है प्लेस ऑफ बर्थ, अगर आपका बर्थ आउट ऑफ इंडिया से हुआ है तो यस करेंगे, नहीं तो आपको नो ही सिलेक्ट रहने देना है। अब आपको यहाँ पर प्लेस ऑफ बर्थ टाइप कर देना है। यहाँ पर आप लोग अपने विलेज, टाउन या फिर सिटी का नाम टाइप कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ से अपनी स्टेट का नाम सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पर अपनी डिस्ट्रिक्ट का नाम सेलेक्ट कर लेना है और इसके बाद आपको अपना मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपसे पूछा जा रहा है सिटीजनशिप ऑफ इंडिया, अगर आप जन्म से ही इंडिया में रहते हैं तो यहाँ पर बर्थ वाले ऑप्शन को ही सेलेक्ट रहने देना है। अगर आपके पास पैन कार्ड अवेलेबल है तो आपको यहाँ पर अपने पैन कार्ड नंबर को एंटर करना है। वोटर आईडी है तो आप वोटर आईडी नंबर को डाल सकते हैं और नहीं डालना चाहते तो आप इन दोनों ही बॉक्सेस को खाली ही छोड़ सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट टाइप पूछा जा रहा है, यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप किस टाइप का काम करते हैं तो आप लोगों को इस लिस्ट में से सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपसे पूछा जा रहा है कि आपकी फैमिली में आपके पेरेंट या फिर आपके स्पाउस कोई भी गवर्नमेंट नौकरी करते हैं तो आपको यस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, अदरवाइज आपको नो वाले ऑप्शन को ही सिलेक्ट कर देना है।
इसके बाद यहाँ पर क्वालिफिकेशन डिटेल आप लोगों को देनी पड़ेगी कि आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है। तो यहाँ पर सेवेंथ पास हैं या फिर टेंथ पास हैं या फिर ग्रेजुएशन किया है, जो भी हैं आप लोगों को इस लिस्ट में से सेलेक्ट कर लेना है। अगर आप लोगों की क्वालिफिकेशन टेंथ पास है तो आपका जो भी passport है वह नॉन ईसीआर कैटेगरी में आएगा। अगर आप टेंथ से कम पढ़े लिखे हैं तो आपका जो passport है वह नॉन ईसीआर कैटेगरी में नहीं आएगा। तो आपको यहाँ पर नो वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपसे पूछा जा रहा है क्या आपके बॉडी पर कोई भी ऐसा मार्क है, तो आप लोगों को यहाँ पर टाइप कर देना है और यहाँ पर आप लोगों को अपने आधार नंबर को टाइप करना है। और आप लोगों को यहाँ पर एक चीज़ का विशेष ध्यान रखना है, जब भी आप लोग हाई स्कूल या फिर इससे ऊपर की क्वालिफिकेशन को सेलेक्ट करेंगे तो आप लोगों को अपनी मार्कशीट को भी वहाँ पर ले जाना पड़ेगा, जिससे कि आप लोगों का वेरिफिकेशन हो सके। इसके बाद यहाँ पर आधार नंबर वगैरह को फिल करके आपको I agree वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और इसके बाद आपको सेव माई डिटेल वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर लिख के आ जाएगा your application form has been saved successfully और इसके बाद आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर फैमिली डिटेल को फिलअप करना है। फैमिली डिटेल में सबसे पहले आपको यहाँ पर उसके फादर का नाम या फिर गार्जियन का नाम एंटर कर देना है। इसके बाद आपको सरनेम एंटर करना है, यहाँ पर मदर का नाम एंटर करना है। इसके बाद मदर का सरनेम अगर है तो एंटर कर देंगे। इसके बाद अगर कोई लीगल गार्जियन है तो उसका नाम यहाँ पर एंटर करेंगे, यहाँ पर सरनेम और यहाँ पर आपको स्पाउस नेम एंटर करना है। अब स्पाउस क्या होता है, अगर कोई भी महिला है तो उसको अपने पति का नाम एंटर करना है, अगर कोई भी पुरुष है तो उसको अपनी पत्नी का नाम एंटर करना है। लेकिन अभी कोई ऐसा व्यक्ति है जिसकी शादी नहीं हुई है तो उसको यहाँ पर अपने माता या फिर पिता का नाम एंटर कर देना है। यहाँ पर सरनेम अगर है तो डाल देना है और इसके बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही नेक्स्ट करेंगे अब आपको यहाँ पर प्रेजेंट रेसिडेंटल एड्रेस को फिलअप करना है, जिसमें कि यहाँ पर आपको नो वाले ऑप्शन को ही सेलेक्ट रहने देना है और यहाँ पर आप लोगों को अपना एड्रेस फिल करना है, जिसमें कि आपको यहाँ पर अपना हाउस नंबर एंड स्ट्रीट का नाम फिल करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को अपने विलेज या फिर टाउन सिटी का नाम फिल कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर अपने स्टेट का नाम फिल करना है। यहाँ पर आप लोगों को अपनी डिस्ट्रिक्ट का नाम फिल करना है। यहाँ पर आपको अपने पुलिस स्टेशन का नाम फिल करना है और जब भी आप लोग अपने पुलिस स्टेशन का नाम फिल करें तो आपको बहुत ही ध्यान से फिलअप करना है। अगर ये गलत हो जाता है तो आप लोगों को passport ऑफिस में जब भी आप जाएंगे तो वहाँ पर आपका फॉर्म अप्रूव नहीं होगा और आप लोगों को बार-बार चक्कर काटने पड़ सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर अपने एरिया का पिन कोड एंटर कर देना है। यहाँ पर आपको अपना Mobile नंबर एंटर करना है और Mobile नंबर आप लोगों को बिल्कुल सही एंटर करना है, क्योंकि इसी Mobile नंबर पर आपका जो passport ऑफिस वाला एसएमएस है वो प्राप्त होगा। यहाँ पर अगर कोई टेलीफोन नंबर है तो एंटर कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर ईमेल आईडी एंटर कर देनी है। अब यहाँ पर पूछा जा रहा है परमानेंट एड्रेस अवेलेबल। अगर दोस्तों आप लोगों का प्रेजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस सेम है तो आपको यहाँ पर नो वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करना है। अगर कोई अलग एड्रेस है तो आपको यस वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करके परमानेंट एड्रेस को भी फिलअप करना है। इसके बाद सेव माई डिटेल वाले ऑप्शन पर क्लिक करके नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है।
इसके बाद यहाँ पर I agree to receive SMS update, यानी कि जो भी passport सेवा की तरफ से एसएमएस आपके Mobile फ़ोन पे भेजा जाएगा तो उसके लिए आप एग्री हैं या फिर नहीं, तो इसके लिए ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और दोबारा से ओके वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर इमरजेंसी कॉन्टैक्ट डिटेल को फिलअप करना है। अगर इमरजेंसी में किसी से बात करनी हो तो आप यहाँ पर इमरजेंसी कॉन्टैक्ट डिटेल में किसकी डिटेल देना चाहते हैं तो उसका नेम और एड्रेस आप लोगों को इस वाले कॉलम में फिल करना है। यहाँ पर उस व्यक्ति का Mobile नंबर डालना है, टेलीफोन नंबर है तो डाल सकते हैं, ईमेल आईडी अगर है तो डालेंगे, नहीं है तो इसे छोड़ देंगे। यहाँ पर आपको सेव माई डिटेल वाले ऑप्शन पर क्लिक करके नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपसे passport डिटेल्स पूछी जा रही, यानी कि आपने इससे पहले कभी passport के लिए अप्लाई किया था और अभी तक आपका passport पेंडिंग में है या फिर उसकी कोई भी डिटेल अवेलेबल है तो आपको इस वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करना है। अगर कोई डिटेल अवेलेबल नहीं है या फिर आपने पहले कभी passport के लिए अप्लाई नहीं किया तो आप लोगों को डिटेल्स नोट अवेलेबल वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करना है और इसके बाद यहाँ पर नो वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करना है। इसके बाद आप लोगों को सेव माई डिटेल वाले ऑप्शन पर क्लिक करके नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप लोगों को अदर डिटेल्स पूछी जा रही है, तो यहाँ पर जितने भी क्वेश्चंस दिए हैं इन सभी में नो वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेना है और इसके बाद सेव माई डिटेल वाले ऑप्शन पर क्लिक करके नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। अब जैसे ही क्लिक करेंगे इसके बाद यहाँ पर आपके passport का पूरा प्रीव्यू आपको देखने को मिल जाएगा। तो इसमें अगर कोई भी मिस्टेक है तो आप लोगों को अभी देख लेना है। जैसे कि यहाँ पर आप लोगों का नेम प्रिंट होके आएगा, इसके बाद यहाँ पर आपका एड्रेस प्रिंट होके आएगा, यहाँ पर जन्मतिथि, यहाँ पर आपका फोटो होगा और इसके बाद नीचे की साइड में आपको सिग्नेचर देखने को मिल जाएंगे। और इसी तरह से यहाँ पर भी आप लोग देख सकते हो पिता का नाम और साथ ही एड्रेस, पिन कोड वगैरह आ जाएगा। अगर सब कुछ डिटेल्स सही है तो आपको यहाँ पर नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। इसके बाद नेक्स्ट पेज कुछ इस तरह से आ जाएगा। इसमें आप लोगों को सेल्फ डिक्लेरेशन देना है, जिसमें कि आप लोगों को यहाँ पर प्रूफ ऑफ बर्थ के लिए एक डॉक्यूमेंट्स को सेलेक्ट करना है और जो भी आप डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करेंगे वही डॉक्यूमेंट ओरिजिनल आप लोगों को passport ऑफिस में भी ले जाना पड़ेगा। तो हम यहाँ पर प्रूफ ऑफ बर्थ वाले ऑप्शन में देख लेते हैं कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स दे सकते हैं। इसमें हम आधार कार्ड को ही सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर एक एड्रेस प्रूफ देना है। एड्रेस प्रूफ में भी आप चाहो तो आधार कार्ड दे सकते हैं, बर्थ सर्टिफिकेट दे सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस दे सकते हैं। तो हम इसमें भी आधार कार्ड को ही सिलेक्ट करेंगे। अगर आप लोग यहाँ पर आधार कार्ड के अलावा कोई दूसरा डॉक्यूमेंट्स को सिलेक्ट करते हैं तो आप लोगों को उसी डॉक्यूमेंट्स को वहाँ पर ले जाना पड़ेगा। तो हमने दोनों में ही आधार कार्ड को ही सिलेक्ट किया है। इसके बाद यहाँ पर आप लोगों को प्लेस का नाम एंटर कर देना है और प्लेस में आप लोग अपने गांव, तहसील या फिर डिस्ट्रिक्ट का नाम भी डाल सकते हैं। इसके बाद डेट यहाँ पर जिस भी दिन आप अप्लाई कर रहे होंगे वही डेट आ जाएगी। I agree वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर सेव माई डिटेल वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और अगर आप लोग चाहें तो यहाँ पर अपने एप्लीकेशन फॉर्म का प्रीव्यू भी देख सकते हैं। अगर सब कुछ सही है तो आपको सबमिट फॉर्म वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है।
जैसे ही क्लिक करेंगे अब आप लोगों को यहाँ पर पंद्रह सौ रुपये की पेमेंट करनी पड़ेगी, जैसे कि मैंने आप लोगों को वीडियो के स्टार्टिंग में ही बता दिया था। और आप लोगों को यहाँ पर एक एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर भी मिल जाएगा। तो आपको पे एंड शेड्यूल अपॉइंटमेंट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है।
जैसे ही क्लिक करेंगे इसके बाद आपसे पूछा जा रहा है कि आप online पेमेंट करना चाहते हैं या फिर चालान के माध्यम से, तो हम यहाँ पर online पेमेंट मेथड को सेलेक्ट करेंगे और इसके बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपका एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर आ जाएगा, इसके बाद नाम और यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ आ जाएगी। यहाँ पर नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपके नजदीकी जितने भी passport ऑफिस होंगे सभी passport ऑफिस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। कौन सी तारीख को यहाँ पर अपॉइंटमेंट अवेलेबल है वह तारीख भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो सबसे पहले आप लोगों को इस लिस्ट में से अपने passport ऑफिस को सेलेक्ट कर लेना है। passport ऑफिस और कैप्चा कोड को फिलअप करने के बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपकी डिटेल आ जाएगी और साथ ही आप लोगों को एक कैलेंडर यहाँ पर दिखाई दे रहा है। यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो जो भी रेड कलर में है इसमें अपॉइंटमेंट अवेलेबल नहीं है और जो भी ग्रीन कलर में आपको दिखाई दे रहे हैं तो इस डेट को आप लोग अपनी अपॉइंटमेंट को बुक कर सकते हैं। तो जो भी डेट आपको सही लगे आपको उसी डेट को सेलेक्ट कर लेना है और इसके बाद आपको पे एंड बुक अपॉइंटमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे पेमेंट पेज पर। यहाँ पर आपको पेमेंट करने के काफी सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। तो हम यहाँ पर यूपीआई के माध्यम से पेमेंट करने वाले हैं। इस वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिल जाएंगे, सबसे पहले यूपीआई आईडी और दूसरा क्यूआर। अगर आप क्यूआर कोड के जरिए पेमेंट करना चाहते हैं तो इस वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक क्यूआर कोड दिखाई दे जाएगा और इस क्यूआर कोड को स्कैन करके आप लोगों को पंद्रह सौ रुपए का पेमेंट online ही कर देना है। जैसे ही यहाँ पर आपकी पेमेंट कंप्लीट होगी, यहाँ पर your transaction status is success लिख के आ जाएगा और आपको ओके वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर कुछ इस तरह से आपके सामने ट्रांजैक्शन स्टेटस में सक्सेस लिख के आ जाएगा। अब आप लोगों को यहाँ पर व्यू सेव सबमिटेड एप्लीकेशंस वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है।
क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पर एप्लीकेशन को सेलेक्ट कर लेना है और इसके बाद आपको यहाँ पर प्रिंट एप्लीकेशन रिसिप्ट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आपके सामने पूरी रिसिप्ट आ जाएगी और इसके बाद नीचे की साइड में आएंगे, यहाँ पर प्रिंट एप्लीकेशन रिसिप्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। और अगर आप लोग चाहें तो अपने Mobile फ़ोन पर भी एसएमएस प्राप्त कर सकते हैं, जिसके लिए आपको गेट अपॉइंटमेंट एसएमएस वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है तो आपके Mobile फ़ोन पर ही अपॉइंटमेंट का एसएमएस आ जाएगा। लेकिन हमें यहाँ पर एप्लीकेशन रिसिप्ट को भी प्रिंट करना है तो इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और ओके वाले ऑप्शन पर आपको एक बार क्लिक कर देना है।
जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आप लोग देख सकते हो आपकी एप्लीकेशन रिसिप्ट आ चुकी है और यहाँ पर आपको अपॉइंटमेंट आईडी देखने को मिल जाएगी। इसके बाद यहाँ पर आपको अपॉइंटमेंट डेट देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर कौन सी टाइम पर आपको वहाँ पर पहुँचना है वो टाइम आपको देखने को मिल जाएगा। और साथ ही आप लोगों को यहाँ पर जो भी आपका passport ऑफिस है उस passport ऑफिस का कंप्लीट एड्रेस देखने को मिल जाएगा। तो आप लोगों को इसी एड्रेस पर पहुँचना है। और इसके बाद इस एप्लीकेशन रिसिप्ट को प्रिंट करने के लिए आपको कुछ नीचे की साइड में आना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा प्रिंट एप्लीकेशन रिसिप्ट। इसी वाले ऑप्शन पर आपको एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अगर आपके पास प्रिंटर है तो आप यहीं से एप्लीकेशन रिसिप्ट को प्रिंट कर सकते हैं। अगर आपके पास प्रिंटर नहीं है तो आप लोगों को क्या करना है, किसी भी शॉप पर जा करके जहां कहीं पर भी प्रिंटर है वहां से आप लोग इस रिसिप्ट को निकलवा सकते हैं। तो अब आप लोगों का passport पूरी तरह से अप्लाई हो चुका है। अब हम बात कर लेते हैं कि जब भी आप passport ऑफिस जाएंगे तो वहां पर आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स को लेके जाना पड़ेगा। तो सबसे पहले तो आपने जो भी रिसिप्ट अभी मैंने आपको बताई है, इस रिसिप्ट का प्रिंट आउट आप लोगों को निकलवा लेना है और इसका प्रिंट आउट आप लोगों को लेके जाना है। और साथ ही आप लोगों को अपने ओरिजिनल आधार कार्ड को भी लेके जाना है। इसी के साथ अगर आप हाई स्कूल तक पढ़े हुए हैं या फिर हाई स्कूल से ज़्यादा पढ़े हुए हैं तो आप लोगों को साथ में अपनी मार्कशीट को भी लेके जाना पड़ेगा। अगर आप हाई स्कूल से कम पढ़े हुए हैं तो आपको कोई भी मार्कशीट वगैरह नहीं ले जानी है। और इसी के साथ आईडी प्रूफ और एड्रेस प्रूफ में आपने आधार कार्ड के अलावा और किसी डॉक्यूमेंट्स को सेलेक्ट किया है तो आप लोगों को उस वाले ओरिजिनल डॉक्यूमेंट को भी ले जाना पड़ेगा। तो आप लोगों को इतने डॉक्यूमेंट को ओरिजिनल और फोटोकॉपी दोनों को ही ले जाना है। और इसके बाद जब आप passport ऑफिस में जाएंगे वहां पर आपका वेरिफिकेशन किया जाएगा और एक लाइव फोटो आपका कैमरे से खींचा जाएगा। और इसी के साथ जब आपका वहां पर वेरिफिकेशन हो जाएगा, आपकी फाइल को आपके पुलिस स्टेशन में सेंड कर दी जाएगी। और इसके बाद आपका पुलिस वेरिफिकेशन होगा। हो सकता है आपके पुलिस स्टेशन से कॉल करके वो लोग खुद भी पुलिस स्टेशन आपको बुला सकते हैं या फिर आपके पुलिस थाने से कोई भी कर्मचारी आ करके आपका वेरिफिकेशन कर सकता है। और इसके 15 दिनों के अंदर ही आपका जो भी passport है वह आपके एड्रेस पर बाय पोस्ट सेंड कर दिया जाएगा। तो इस तरह से आप लोग एक new passport के लिए online ही apply कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं आप लोगों को अब कंप्लीट इन्फॉर्मेशन समझ में आ चुकी होगी। बाकी इसके अलावा कोई भी क्वेश्चन या फिर सवाल है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं।